हेलो एवरीवन, मैं सर्वज्ञ अग्रवाल टीम VidhikVerse से basics of legislation course subject के अंडर आज आप सभी के साथ जो डिस्कशन करने जा रहा हूँ वो है Law Making Procedure. स्टार्टिंग करने से पहले मैं आप सभी से अनुरोध करता हूँ कि जो पिछली दो वीडियोस हैं प्लीज जाइए और देखिए, क्योंकि जब तक आप वो नहीं देखेंगे शायद आपको ये वीडियो समझने में थोड़ी सी तकलीफ आए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज जो हम डिस्कशन करने जा रहे हैं वो है Law Making Procedure in India, कि कैसे, जैसे कि आपको पता है आप बेसिक law student हैं, कि पहले बिल होता है, तो बिल एक एक्ट कैसे बनता है, तो मोटा-मोटा हमें वो सीखना है। लॉ क्या है, मैंने जैसे पिछली वीडियोस में आपको समझाया है कि लॉ क्या है, लेजिस्लेशन क्या है, तो वो कैसे पास होता है, कैसे बनता है, वही हम वीडियो में आज देखने वाले हैं। तो एक बेसिक स्ट्रक्चर देख लेते हैं अभी, जिसको हम डीप में अभी अंदर जाके पढ़ेंगे। सबसे पहले एक बिल होगा। बिल किसी भी हाउस में, अब वो हम पढ़ेंगे कि कौन से हाउस में कौन से बिल इंट्रोड्यूस होते हैं। इंट्रोडक्शन ऑफ द बिल हुआ, उसे गजेट में पब्लिक पब्लिकेशन हुई गजेट में उसकी। फिर तीन रीडिंग स्टेजेस होती हैं, first reading stage, second reading stage, third reading stage. First reading stage के बाद उसे सिलेक्ट कमेटी या ज्वाइंट कमेटी के पास भेजा जाता है, फिर सेकंड रीडिंग स्टेज होती है, फिर थर्ड रीडिंग स्टेज होती है। जब ये तीनों स्टेजेस पूरी हो जाती हैं फिर उसे दूसरे हाउस में भेजा जाता है। फिर उसके बाद जब वो दूसरे हाउस से भी पास हो जाता है, प्रेसिडेंट के पास भेजा जाता है फॉर हिज एसेंट। फिर उसके बाद जब उनका एसेंट भी मिल जाता है तो the bill becomes the law. ये अभी हमने एक बहुत ही मोटा-मोटा स्ट्रक्चर देख लिया है, अब हम इसको और डीप में जाके पढ़ेंगे। तो सबसे पहले तो है क्या Law Making Procedure? तो जैसे कि आप सब जानते हैं कि लेजिस्लेशन या फिर लॉ मेकिंग बहुत ही मेन फंक्शन है पार्लियामेंट का। सबसे बड़ा फंक्शन पार्लियामेंट का यही है। पार्लियामेंट शायद फॉर्म होने का one of the most important reasons क्या है कि वो जिस देश में, हमारे इंडिया में बैठी है, उसके लिए लॉज इनैक्ट करना, वो पार्लियामेंट का बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है। ठीक है, अब जितने भी लेजिस्लेटिव प्रपोजल्स होते हैं वो पार्लियामेंट में बिल के फॉर्म में इंट्रोड्यूस होते हैं। डायरेक्ट तो एक्ट नहीं बन जाता है ना, एक प्रोसीजर होता है, उसे हम डायरेक्ट एक्ट भी नहीं कहते हैं। जब वो इंट्रोड्यूस होता है तब वो बिल होता है, फिर धीरे धीरे जैसे पास होगा, पास होगा, पास होगा, और जब कंप्लीटली पास हो जाएगा, प्रेसिडेंशियल एसेंट मिल जाएगा, then the bill becomes the law. ठीक है, अब आप कहेंगे कि बिल क्या है? अब ये बिल नहीं है कि दुकान पे गए और उन्होंने एक बिल दे दिया, वो बिल नहीं है, है ना। So a bill is the draft of a legislative proposal which can be introduced in either house of the parliament. जो आप एक लॉ लाने वाले हैं उसका एक ड्राफ्ट तो आपने तैयार किया होगा ना, तो वो ड्राफ्ट जो है वो बिल है। ठीक है, यहाँ तक क्लियर होगा आशा करता हूँ। आगे बढ़ते हैं।
अब बिल भी कई प्रकार के हो सकते हैं। दो तरीके के बिल हैं, government bill, private members bill, ठीक है। अगर फर्दर कैटेगराइजेशन करना हो तो बिल वापस तीन तरीके के हो सकते हैं, ordinary bill, money bill, constitutional amendment bill, ठीक है। और अब आप लोग मुझे कमेंट में ये करके बताइए कि हमारे देश में, इंडिया में कितने कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट अब तक हो चुके हैं, क्योंकि उनकी शुरुआत भी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल से ही हुई थी। और आप जाइए और रिसर्च कीजिए कि भले ही अगर मानिए X amount of constitutional amendment act हो चुके हैं, तो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट bills कितने आ चुके हैं, तो वो ज्यादा हैं, कितने ज्यादा हैं, उनमें अगर आपको और रिसर्च करने का मन है तो आप पढ़िए कि वो क्यों नहीं पास हुए थे। इंटरेस्टिंग टॉपिक है, आपको करने में मजा आएगा। खैर टॉपिक पे आते हैं। सब जैसे कि मैंने बताया, अगर हम क्लासिफाई कर रहे हैं ordinary bill, money bill, constitutional amendment bill, let's come to the ordinary bill, ठीक है। ऑर्डिनरी बिल लोकसभा या राज्यसभा दोनों में से कहीं भी इनिशिएट हो सकता है, इंट्रोड्यूस हो सकता है। Indian Parliament के दोनों जो हाउस है, house of the people, the Lok Sabha, council of states, Rajya Sabha, दोनों में कहीं भी ऑर्डिनरी बिल को इंट्रोड्यूस किया जाता है। जब ऑर्डिनरी बिल दोनों हाउस में पास हो जाता है, उसे प्रेसिडेंट का एसेंट मिल जाता है, तो वो लॉ बन जाता है। मानिए लोकसभा में इंट्रोड्यूस हुआ था, फिर वो राज्यसभा में जाएगा, राज्यसभा ने भी पास कर दिया, माने दोनों हाउसेज में पास हो गया, फिर वो प्रेसिडेंट जी के एसेंट के लिए गया, वहाँ उन्होंने एसेंट दे दिया, तो वो लॉ बन गया। सिंपल, कोई झोल झपाटा नहीं है इसमें। आगे बढ़ते हैं। अब Money Bills आते हैं। यहाँ स्लाइड में आपको दिख रहा है कि money bills dealing with financial matters, ठीक है। तो सबसे पहले समझते हैं कि मनी बिल क्या है। एक मनी बिल जो है वो एक फाइनेंशियल लेजिस्लेशन है that exclusively deals with matters relating to taxes, government expenditure, borrowing and other financial aspects. खास बात मनी बिल की अगर आपको जाननी है तो वो यह है कि मनी बिल सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में इंट्रोड्यूस हो सकते हैं, माने कि the house of the people में ही इंट्रोड्यूस हो सकते हैं। ऑर्डिनरी बिल मैंने बताया था दोनों जगह इंट्रोड्यूस हो सकते हैं, लोकसभा, राज्यसभा। मनी बिल कहाँ इंट्रोड्यूस हो सकते हैं? सिर्फ लोकसभा। जब लोकसभा वो पास कर देगी फिर राज्यसभा के पास वो बिल भेजा जाएगा फॉर इट्स रिकमेंडेशन। लेकिन जो राज्यसभा है वो सिर्फ अपने रिकमेंडेशंस भेज सकता है, ना उसे अमेंड कर सकता है, ना उसे रिजेक्ट कर सकता है। उसके पास चौदह दिन है, अगर चौदह दिन में उसने कोई रिकमेंडेशंस दे दी तो ठीक है, वरना ये समझा जाएगा कि उसने उसे पास कर दिया है और वो प्रेसिडेंशियल एसेंट के लिए आगे दे दी जाएगी। ठीक, समझ आ गया होगा आपको।
Constitutional amendment bill, जैसे कि मैंने आपको बताया, Constitutional Amendment Bill जब पास हो जाता है तो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट बन जाता है। अब ये Constitutional Amendment Bill क्या है, नाम से बहुत क्लियर होगा। This bill proposes changes to the Indian Constitution. अब इन्हें पास होने के लिए क्या चाहिए? It requires a special majority in both the houses of the parliament and in some cases ratification by the legislatures of at least half of the Indian states. गौर से सुनिएगा, इसका जो रिक्वायरमेंट है उसे याद रखिएगा, वो बहुत जरूरी है। अब आगे बढ़ते हैं। प्रोसीजर क्या है? एक बिल को लॉ बनाने के लिए प्रोसीजर है। वो प्रोसीजर क्या है? वो प्रोसीजर बहुत सिंपल है, थ्री रीडिंग स्टेजेस। सिंपल याद कर लीजिए, थ्री रीडिंग स्टेजेस। और कोई इनके टेक्निकल नाम भी नहीं है, first reading stage, second reading stage, third reading stage, कोई टेक्निकल नाम भी नहीं है, ठीक है। थ्री रीडिंग्स आते हैं। अब एक एक करके इन रीडिंग्स के बारे में, इन रीडिंग स्टेजेस के बारे में पढ़ते हैं। First reading stage, A B C bill आया, ठीक है, एबीसी बिल। सबसे पहले for example let's say Lok Sabha में इंट्रोड्यूस हुआ है। इस फर्स्ट रीडिंग स्टेज में जब वो बिल आएगा तो कोई डिस्कशन नहीं होगा। पहले तो इसे बिल को इंट्रोड्यूस करने के लिए जो भी कंसर्न्ड मिनिस्टर है वो सात दिन का नोटिस देते हैं, सात दिन का नोटिस देते हैं। फिर दो दिन पहले लगभग बिल को इंट्रोड्यूस होने से, फर्स्ट रीडिंग स्टेज से दो दिन पहले लगभग हर एक मेंबर को उस लेजिस्लेटिव ड्राफ्ट की, लेजिस्लेटिव प्रपोजल की जो ड्राफ्ट है उसका, उसकी कॉपी भी दे दी जाती है। इस स्टेज पे कोई डिस्कशन नहीं होता है। अगर कोई आपत्ति होती है तो स्पीकर बहुत ही ब्रीफ स्टेटमेंट्स के लिए मान सकता है कि ठीक है, जिससे कोई आपत्ति है वो ब्रीफ स्टेटमेंट्स में बात करे और जो मिनिस्टर कंसर्न्ड है वो ब्रीफ स्टेटमेंट्स में उसको रिप्लाई करे। अगर इसका जो ऑपोजिशन है, मतलब इस बिल को अगर जो आपत्ति जताई जा रही है वो ये जताई जा रही है कि ये बिल तो इस हाउस में आ ही नहीं सकता, ये हाउस कॉम्पिटेंट ही नहीं है कि ये वाला बिल को डिस्कस करने के लिए एंटरटेन करे, तो फिर फुल डिस्कशन होता है। Then the speaker may allow for full full discussion. इस स्टेज में बिल की कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी की बात नहीं होती है, ये बात ध्यान रखिएगा। बिल जब एक्ट बन जाता है ना, तो जो कोर्ट्स हैं सिर्फ वही कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी की बात करेंगे। Speaker can not decide the constitutionality of the bill, ठीक है। और ये बात भी याद रखने की है, अगर फाइनेंस बिल या अप्रोप्रिएशन बिल आता है तो ये अपोज नहीं हो सकता है। अब फाइनेंस बिल और अप्रोप्रिएशन बिल क्या होते हैं इनके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। जैसे मैंने आपको Money Bills पढ़ाए, Money Bills दो एग्जाम्पल ले सकते हैं आप उनके, फाइनेंस बिल और अप्रोप्रिएशन बिल। फाइनेंस बिल जो होते हैं, जैसे मनी बिल <coughs> आर्टिकल 110 के होते हैं। आर्टिकल 110 में जो मेंशन है, फाइनेंस बिल सिर्फ उन्हीं से डील नहीं करते हैं, और चीजें भी डील करते हैं, इनके बारे में हम आगे पढ़ेंगे आगे स्लाइड्स में। लेकिन ये बात मैं आपको बता दूं कि मनी बिल के दो एग्जाम्पल्स ही ले लीजिए आप, फाइनेंस बिल और एप्रोप्रिएशन। ठीक है, जब बिल इंट्रोड्यूस हो जाता है, फर्स्ट रीडिंग स्टेज हो जाती है, then it is published in the gazette of India, but in somewhat cases the speaker may allow for its publication before the introduction as well. ठीक है, अब हम आते हैं सेकेंड रीडिंग स्टेज में। जो सेकेंड रीडिंग स्टेज है उसे कंसिडरेशन स्टेज भी कहा जाता है। इसे अगेन हम दो स्टेजेस में बांट सकते हैं। मतलब फर्स्ट रीडिंग स्टेज थी, फिर सेकेंड रीडिंग स्टेज आई है। सेकेंड रीडिंग स्टेज की दो स्टेजेस हो सकती हैं। तो जो फर्स्ट स्टेज है उसमें तो जो बिल है, तो जो डिस्कशन होता है वो बिल एज ए होल पे हो जाता है। ठीक है, कि ये बिल किस, अ, ऑब्जेक्ट से लाया जा रहा है, मतलब उस बिल की संपूर्ण रूप पे ही डिस्कशन हो जाता है, उसकी डिटेल्स पे नहीं जाया जाता है कि बिल लाया क्यों जा रहा है, गलत है सही है, उन सब पे डिस्कशन हो जाता है, उसकी बारीकियों पे नहीं जाते हैं। फिर जो हाउस होता है, जैसे हम, अ, एग्जाम्पल लेके चल रहे हैं, एबीसी बिल है, लोकसभा में इंट्रोड्यूस हुआ है, तो लोकसभा इसे या तो सिलेक्ट कमेटी को दे सकती है, ज्वाइंट कमेटी को दे सकती है, दूसरे हाउस से बातचीत करके कि भाई इस बिल को कहाँ रेफर करना है। ठीक है, फिर second stage of second reading stage आता है। ठीक है, फिर सिलेक्ट कमेटी या ज्वाइंट कमेटी को भेजा था हमने, उन्होंने कुछ अपनी बातें लिख के भेजी, वो फिर आती है उस हाउस में। अब वो क्लॉज बाय क्लॉज कंसिडरेशन में लाया जाता है बिल, उन सारी रिकमेंडेशंस को लेके जो ज्वाइंट कमेटी या सिलेक्ट कमेटी को देखी गई थी, भेजी गई थी। जो एक एक क्लॉज होता है वो हाउस के सामने सेपरेटली डिस्कशन के लिए रखा जाता है। और फिर इसी स्टेज में, सेकंड रीडिंग स्टेज में अमेंडमेंट्स की भी बात की जा सकती है कि भाई इस क्लॉज में इस अमेंडमेंट की जरूरत है, तो कोई कह सकता है कि हाँ अमेंडमेंट आना चाहिए, उस पर बात हो सकती है, डिस्कशन हो सकता है और अमेंडमेंट को लाया भी जा सकता है। आगे बढ़ते हैं, थर्ड रीडिंग स्टेज या फिर लास्ट रीडिंग स्टेज। ठीक है, जब सारे क्लॉजेस, सारे स्केड्यूल्स, अगर बिल के स्केड्यूल्स हैं, जब सब सारे के सारे डिस्कस्ड हो चुके होते हैं, सब कंसिडर हो चुके हैं, सब पे वोट हो चुका है, तो जो मिनिस्टर है या फिर मेंबर इंचार्ज है वो ये कह सकता है कि बिल पास हो गया है। एक बात और ध्यान रखिएगा, in passing an ordinary bill a simple majority of members present and voting is required. The bill is passed after the motion that the bill be passed is adopted by the house. ठीक है, जब आप ऐसे समझिए कि एबीसी बिल था, लोकसभा में आया, राज्यसभा के पास गया, लोकसभा ने पास कर दिया, राज्यसभा के पास गया, राज्यसभा ने कुछ अमेंडमेंट्स का, वो सॉरी रिकमेंडेशंस का, वापस लोकसभा आया, तो अब उसकी मर्जी है कि माने या ना माने लोकसभा की, हमने पढ़ा मनी बिल के उसमें, है ना। लेकिन अब आप ये सोचिए कि जब हाउसेस में आपस में, बोथ द हाउसेस, लोकसभा और राज्यसभा में आपस में डिसएग्रीमेंट हो गया कुछ अमेंडमेंट्स को लेकर, एक हाउस कह रहा है कि नहीं ये अमेंडमेंट मूव होगा, दूसरा हाउस कह रहा है नहीं अमेंडमेंट मूव नहीं होगा, तो क्या होगा? तो प्रेसिडेंट जी चाहें तो joint sitting of the houses का एक कंसेप्ट है, दोनों हाउस साथ बैठेंगे और फिर बातचीत करेंगे। But this does not however apply to money bill. क्यों? क्योंकि मैंने कहा कि राज्यसभा की रिकमेंडेशंस को मानना है ना मानना है वो लोकसभा की बात है, मनी बिल के केस में मैंने आपको पहले भी बताया, ठीक है। ज्वाइंट सिटिंग होगी, फिर वहाँ बातचीत होगी, फिर डिस्कशन होगा, वोटिंग होगी, मेजोरिटी देखी जाएगी और हो जाएगा। मेजोरिटी थोड़ा तकनीकी शब्द हो जाएगा यहाँ, क्योंकि यहाँ एक स्पेशल रिक्वेजिट होता है, ठीक है। जब दोनों हाउस उस बिल को पास कर देते हैं, प्रेसिडेंट के पास जाता है वो बिल एसेंट के लिए, तो जो शायद जो अपना एसेंट दे सकते हैं या फिर अपने एसेंट को विदहोल्ड कर सकते हैं, उनकी मर्जी है कि वो एसेंट को एसेंट दें बिल को या विदहोल्ड कर लें, ठीक है। अब हम जो मैं बता रहा था कि money bill, finance bill, appropriation bill, उन सब के बारे में बात करेंगे। अब वो बात करते हैं। आपने अब देख चुके हैं आपकी फर्स्ट रीडिंग स्टेज क्या है, सेकंड रीडिंग स्टेज क्या है, थर्ड रीडिंग स्टेज क्या है, कैसे कैसे पास हो रहा है, हम ये सब देख चुके हैं। कैसे बिल एक लॉ बनता है, हम वो तीनों स्टेजेस डिस्कस कर चुके हैं। अब हम देखेंगे कि ये मनी बिल क्या है, फाइनेंस बिल, अप्रोप्रिएशन बिल, चल क्या रहा है। मनी बिल पे आते हैं। तो मनी बिल की जैसे मैंने आपको कहा जो डेफिनेशन है वो आर्टिकल 110, आर्टिकल 110 में इलेबोरेटली मेंशन्ड है, हर एक चीज दे रखी है। जब ये क्वेश्चन आए कि ये बिल मनी बिल है या नहीं है, तो decision of the speaker of the house of the people is final. Why house of the people, why not Rajya Sabha? Comment कीजिए। ये मैंने आपको पहले बताया, अगर आप वीडियो ध्यान से सुन रहे हैं तो आपको पता होगा कि why the decision of the speaker of the house of the people is only final. ऐसा क्यों? चलिए आगे बढ़ते हैं। शायद इसका आंसर आपको इस स्लाइड में भी मिल जाएगा, ध्यान से देखिएगा आपको समझ आ जाएगा, ठीक है। ऑल्सो जो मनी बिल है वो किसी भी joint committee of the houses को नहीं भेजी जाएगी, है ना, और ना ही ज्वाइंट सिटिंग होगी इस मनी बिल के डिस्कशन के लिए। जब मनी बिल प्रेसिडेंट को दे दिया जाता है एसेंट के लिए, तो it can not be return to the houses by the president for reconsideration, unlike an ordinary bill. Ordinary bill पे तो प्रेसिडेंट एक बार कह सकते हैं कि भाई इस बिल को कुछ रिकंसिडर कर लो, या फिर वो अपना कुछ रिकमेंडेशन देते हैं कि भाई इस पे बातचीत करो। लेकिन मनी बिल के केस में ऐसा नहीं है, उन्हें असेंट देना ही है, वो रिकंसिडरेशन के लिए वापस दोनों हाउसेस में नहीं भेज सकते हैं।
फाइनेंस बिल, फाइनेंस बिल है क्या? It is introduced in the Lok Sabha immediately after presentation of the budget containing the financial proposals of the government of India. समझ रहे हैं आप? बजट के बाद कोई भी जो मतलब वो है financial proposal of government of India, उनके बारे में बातचीत करते हुए फाइनेंस बिल लाया जाता है। दूसरा है अप्रोप्रिएशन बिल। मैं आपसे कह रहा था कि मनी बिल के दो एग्जांपल लीजिए, finance bill, appropriation bill. Appropriation bill क्या है? वो बिल जो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से पैसे मांग रहा है कि कोई बिल आना चाह, कोई हमें कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से पैसे चाहिए, तो उसके लिए कोई एक प्रोसीजर होगा ना, तो वो एक बिल पास होता है। वो बिल क्या है? अप्रोप्रिएशन बिल। अब आप कहेंगे कि सर मनी बिल और फाइनेंस बिल में अंतर क्या है? अंतर है, मनी बिल जो है, जो आर्टिकल 110 क्लॉज 1 है, स्पेसिफिकली उसमें जो चीजें लिखी हुई हैं उन्हीं से डील करता है। लेकिन फाइनेंस बिल के साथ ऐसा नहीं है। फाइनेंस बिल का अलग आर्टिकल भी है, आर्टिकल 117 भी इससे रिलेट करता है, और जो ओवरराइडिंग पावर है वो आर्टिकल 368 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया देता है फाइनेंस बिल। आगे बढ़ते हुए अब हम बात करेंगे प्राइवेट मेंबर्स बिल की। दो बिल थे, मैंने पहली स्लाइड में, स्टार्टिंग की स्लाइड्स में बताया था कि गवर्नमेंट बिल हो सकता है या प्राइवेट मेंबर बिल हो सकता है। तो अब इन दोनों में अंतर क्या है? सबसे पहला तो भाई गवर्नमेंट बिल तो मानिए मैं पशुपालन मंत्री हूँ, उससे रिलेटेड कोई बिल लाना है मैं इंट्रोड्यूस कर सकता हूँ। अब मैं एक मेंबर हूँ, एमपी हूँ, मैं मंत्री नहीं हूँ, लेकिन मैं चाहता हूँ कि एक इस बात पे एक्स वाई जेड बात पे डिस्कशन हो, मैं इसके लिए एक बिल लाना चाहता हूँ। क्या मेरे पास कोई अधिकार है? हाँ, मेरे पास अधिकार है प्राइवेट मेंबर बिल के। जैसे कि लिखा है, पढ़िए, in order to provide an opportunity to the people's representatives to express their views on various issues of public importance and persuade the government to formulate programs and policies. Government को मनाने के लिए कि भाई इस मैटर पे भी डिस्कशन हो, इस पे भी बिल मैं लाया हूँ, इस पे बात कीजिए, इस पे एक लॉ लाना चाहिए, प्राइवेट मेंबर बिल आ सकता है। जो हर ऑल्टरनेट फ्राइडे के आखिरी ढाई घंटे होते हैं वो प्राइवेट मेंबर बिल्स पे डिस्कशन के लिए अलॉट कर दिए जाते हैं। और प्राइवेट मेंबर बिल और गवर्नमेंट बिल दोनों को पास करने का सेम प्रोसीजर है। सेम प्रोसीजर क्या? First reading stage, second reading stage, third reading stage, same procedure है, इन दोनों में कोई भी अंतर नहीं है। अब हम प्रेसिडेंट के रिकमेंडेशन की बात कर रहे हैं कि प्रेसिडेंट के रिकमेंडेशन की कब कब जरूरत होगी।
ये आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, स्लाइड में मेंशन है। आर्टिकल 3 मेंशन करता है bills relating to formation of new states and alteration of areas, boundaries और नेम्स ऑफ एग्जिस्टिंग स्टेट्स। इसमें रिकमेंडेशन ऑफ द प्रेसिडेंट जरूरी है। Article 117 clause 1, money bills and financial bills. Article 1171 मैंने आपसे कहा था deals with financial bills. Overriding power कहाँ है? आर्टिकल 368 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में। The bill affecting taxation on which the states are interested, article 274 clause 1, इसमें भी, अ, प्रेसिडेंट के रिकमेंडेशन की जरूरत होती है। अब कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल की अगर बात करें, क्या प्रोसीजर है? कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल कैसे कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट बन पाएगा? आर्टिकल 368 ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन्ड है। कॉन्स्टिट्यूशन ये नहीं कहता कि भाई अगर कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल आनी है तो कोई सेपरेट कॉन्स्टिट्यूएंट बॉडी के पास जाइए, नहीं, वही लोकसभा राज्यसभा। एक बिल आएगा किसी भी हाउस में, चाहे वो लोकसभा में हो चाहे वो राज्यसभा में हो, चाहे वो गवर्नमेंट लाए चाहे वो प्राइवेट मेंबर लाए, फिर वो वही तीनों स्टेजेस पार किए जाएंगे, first reading stage, second reading stage, third reading stage. Articles of the constitution have been classified into three categories for the purpose of amendment. ठीक है, Number 1, articles which can be amended by simple majority in the houses. Number 2, articles which require special majority for their amendment. Number 3, articles which require a special majority as well as ratification by the legislatures of not less than one half of the states. Again, in case of any disagreement between the two houses of parliament on a constitutional amendment bill, there cannot be a joint sitting of the houses on the bill, as Article 368 requires each house to pass the bill by the prescribed majority. अलग-अलग ही पास करना पड़ेगा, ये नहीं कि एक ने कर दिया दूसरे ने नहीं किया तो ज्वाइंट सिटिंग कर लेते हैं फिर पास करा देते हैं, नहीं। आर्टिकल 368 में साफ मेंशन है कि प्रिस्क्राइब्ड मेजॉरिटी जो है उन्हीं से दोनों हाउस में अलग-अलग पास हो वो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल, तभी वो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट बन पाएगा। इसी के साथ इस वीडियो का अंत होता है। आपको कोई भी डाउट हो, क्वेरी हो, प्लीज कमेंट सेक्शन में करिए, वरना आप हमें मेल कर सकते हैं VidhikVerse at the rate Gmail dot com पे। आप हमारे इंस्टा हैंडल पे हमें रीच आउट कर सकते हैं। मुझे सुनने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। जल्द मिलते हैं अगली वीडियो में।